हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको World Coconut Day, जिसे हिंदी में विश्व नारियल दिवस बोला जाता है, इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, नारियल के क्या-क्या फ़ायदे हैं, इससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। प्रत्येक वर्ष नारियल की खेती के प्रति जागरूकता एवं नारियल की महत्ता को समझने के लिए 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है और इस बार 2 सितंबर बुधवार का पड़ रहा है। नारियल एक ऐसा फल है जिसके प्रत्येक भाग को हम अलग-अलग तरह से उपयोग कर सकते हैं। नारियल को कई प्रकार से उपयोग में लाया जा सकता है। आज प्रत्येक देश पॉलीथीन की थैलियों का शिकार हो रहा है, जिससे वह ना तो गलती है ना सड़ती है, जो प्रदूषण और बीमारियों की मुख्य वजह बन रही है। अगर हम नारियल की जटाओं का इस्तेमाल कर उससे बने थैले का इस्तेमाल करें तो मानव जीवन को और अधिक सुखमय बना सकते हैं। नारियल की खेती लाखों लोगों के लिए रोजगार प्रदान करती है। भारत में नारियल का उपयोग के कई तरीके हैं, परंतु सर्वाधिक धार्मिक चीज़ों से जोड़ा गया है। नारियल भारत में धार्मिक प्रसाद माना जाता है। नारियल हिंदू धर्म में अपना एक अलग ही महत्व रखता है। हिंदू देवी व देवताओं में चढ़ने वाले चढ़ावे में प्रमुख माना जाता है। नारियल धार्मिकता के अलावा कई बीमारियों से छुटकारा दिलाने में भी काम आता है। नारियल का पानी अत्यधिक पौष्टिक होता है, जो व्यक्ति में पाई जाने वाली प्लेटलेट्स में वृद्धि करता है। नारियल की खेती से अर्थव्यवस्था को भी मजबूत किया जा सकता है, यही किया जा भी रहा है। भारत में नारियल की खेती कई राज्यों में की जाती है, जिसमें से केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश महत्वपूर्ण भूमिका में है। नारियल की खेती नमकीन मिट्टी अर्थात समुद्र के किनारे की जाती है। इसका वैज्ञानिक नाम कोकस न्यूसीफेरा है। हाई ब्लड प्रेशर जैसी गंभीर स्थिति में नारियल का पानी बहुत फायदेमंद है। इसमें मौजूद विटामिन सी, पोटेशियम और मैग्नीशियम ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने में सहायक होते हैं। ये हाइपरटेंशन को भी कंट्रोल करता है। कोलेस्ट्रॉल और फैट फ्री होने की वजह से ये दिल के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके साथ ही इसका एंटीऑक्सीडेंट गुण भी सर्कुलेशन पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। हैंगओवर से छुटकारा पाने के लिए भी नारियल का पानी एक अच्छा उपाय है। एक नारियल में करीब 200 मिलीलीटर या उससे कुछ अधिक मात्रा में पानी होता है। साथ ही ये एक लो कैलोरी ड्रिंक भी है।
अगर आप वजन घटाने के लिए तरह तरह के उपाय कर रहे हैं तो एक बार nariyal pani का भी इस्तेमाल कर कर देखिए। सिर दर्द से जुड़ी ज़्यादातर समस्याएं डिहाइड्रेशन की वजह से होती हैं। ऐसे में nariyal pani पीने से शरीर को तुरंत इलेक्ट्रोलाइट्स पहुंचाने का काम करता है, जिससे हाइड्रेशन का स्तर सुधर जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं मैंने आपको वर्ल्ड कोकोनट से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी इस वीडियो में दे दी होगी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव में इसे शेयर करें ताकि उनको भी ये यूजफुल जानकारी मिल सके। और कमेंट बॉक्स में हमें नारियल के आपकी नज़र में जो जो भी फ़ायदे हैं वह हमें लिखकर ज़रूर बताएं। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।